गाइस, T20 World Cup की कैसी underrated team जिसने पहले तो West Indies को हरा कर tournament से बाहर का रास्ता दिखा दिया और अब सबसे मजबूत teamों में से एक England को हरा कर बाकी teamों के लिए खत्रे की घंटी बजा दी है जियां guys, अब बात करें Ireland team की जिसके बारे में tournament से पहले शायद किसी ने ये सोचा होगा कि ये इस तरह से धमाल मचा देगी दरसल T20 World Cup के Super 12 मुकाबले में Ireland ने England के सामने 158 run का लक्षा रखा था लेकिन England के team 14.3 ओवर में 5 विकेट खोकर 105 run ही बना पाई थी और वहाँ मुसलाधार बारिश हो गई और तब England अपने लक्षा से तरेपन run दूर होने की वज़े से डकवर्थ लुईस के हिसाब से आइरलेंड से 5 runों से आरे विराट का कमाल, सूर्या का धमाल और केल राहुल की शानदार वापसी ने परोसी देश बांगला देश को चारों खाने चित्त कर दिया जिहां गाईज इन तीनों भारती बल्ले बाजों की मदद से इंडिया ने पहले तो 184 runों का बड़ा स्कोर खड़ा किया और फिर बांगला देश को 145 runों पर रोकते हुए डकवर्थ लुईस के हिसाब से 5 runों से मात दे कर टिकेट टू समी फाइनल लगबग तै कर लिया और करारा जवाब दिया है बांगला देश के कप्तान शाकेबल हसन को जिन्होंने मैच से पहले कहा था कि इंडिया वर्ड कप जीतने आई है लेकिन हम उसे हराने तो मजूदा सिती ये है कि इंडिया तो पहुँच गया है समी फाइनल में लेकिन अब शाकेबल हसन जी को और उनकी टीम को जाना पड़ेगा घर वैसे आपको आज के मैच में इंडिया के कौन से खिलाडी का परदर्शन सबसे अच्छा लगा कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा